हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के जो है सी यू एट के कोर्सेज़ के बारे में बात करने वाले हैं। इसको लेकर आपके सबसे ज़्यादा डाउट आ रहे थे कि जय सर एक क्या एक ही पेपर देना एडमिशन लेने के लिए, क्या बाकी डोमेन के मार्क्स कंसीडर नहीं किए जाएंगे या फिर लैंग्वेज के मार्क्स कंसीडर नहीं किए जाएंगे। चलिए मैं आपको एक एक करके इसमें सारी चीज़ें बता देता हूँ और एडमिशन फॉर्म्स को लेकर क्या अपडेट्स है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़, जैसे आपको बी ऑनर्स तुर्किश लैंग्वेज में एडमिशन लेना है तो सिर्फ जनरल टेस्ट के मार्क्स आपके देखे जाएंगे। मान लीजिए आपने सात पेपर दिए हैं, कोई मैटर नहीं करेगा कि आपने सात दिए हैं, आठ दिए हैं या फिर दस पेपर दिए हैं। आपने जनरल टेस्ट दिया है या नहीं दिया है सिर्फ ये देखा जाएगा, और अगर आपने जनरल टेस्ट दिया होगा तो आप एलिजिबल होंगे इस कोर्स के लिए। ऐसे ही बी ऑनर्स हिस्ट्री में हिस्ट्री देना कंपलसरी, मान लीजिए आपने जनरल टेस्ट नहीं दिया, हिस्ट्री दिया है, तो बस हिस्ट्री के ही मार्क्स कंसीडर किए जाएंगे, बाकी और सब्जेक्ट्स के ना ही इंग्लिश ना ही जनरल टेस्ट कंसीडर नहीं किया जाएगा हिस्ट्री में। ऐसे ही अगर आपको बीएससी ऑनर्स फिजिक्स में एडमिशन लेना है तो सिर्फ फिजिक्स के मार्क्स देखे जाएंगे, ना कि बायोलॉजी के, ना कि मैथ्स के। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, ये आप क्लियर रखिए। बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स में एडमिशन लेना है तो सिर्फ इकोनॉमिक्स के मार्क्स देखे जाएंगे, बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री के लिए सिर्फ केमिस्ट्री की। तो जो मेंशन है, जैसे बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स यहाँ लिखा है तो इकोनॉमिक्स सिर्फ इकोनॉमिक्स के, यानी आपने और सब्जेक्ट भी दिए होंगे तो उनके मार्क्स को कंसीडर नहीं किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब फॉर्म्स को लेकर जो है क्लैरिटी क्या है, देखिए फॉर्म्स तो Jamia Millia Islamia ने ऑलरेडी बहुत बार रिलीज़, बहुत बार डेट एक्सटेंड करी थी, एक बार और आपको मौका दिया जाएगा, आप थोड़ा सा पेशेंस रखें। जहाँ तक है ये मौका, एंट्रेंस ख़त्म होने के बाद तो चांसेस कम है, जैसे ही एंट्रेंस का रिजल्ट आएगा उसके दो से तीन दिन बाद आपको एक मौका और दिया जाएगा फॉर्म्स फिल करने का, लेकिन ध्यान रखना है दो से तीन दिन के लिए ही दिया जाएगा। तो जैसे रिलीज़ होगा वो मैं आपको बताऊंगा, और इन दो से तीन दिन में मैं आपको डेली एक बार ज़रूर रिमाइंड कराऊंगा, जैसे मैंने प्रीवियस आपको रिमाइंड कराया था, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे जो है रह गए थे जिन बच्चों को नहीं पता चला। जिन बच्चों को पता था मैंने आपको बता दिया था। अब आपको ध्यान रखना है कि थोड़ा सा अपडेट रहने की ज़रूरत है। जामिया की साइड से जो भी अपडेट्स आएगा या फिर जिस भी यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म आएगा वो आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.